नमस्कार मित्रों, ELWIN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम विवेक है। हम लोग CurrentAffairs की कक्षा के साथ पुनः उपस्थित हैं। आज की कक्षा में हम बात करेंगे आर्थिक परिदृश्य के बारे में। आर्थिक परिदृश्य की यह हमारी छठी कक्षा है। आइए एक एक करके हम लोग बात करते हैं। इस कक्षा में बात करेंगे पीएम स्वनिधि योजना की महत्वपूर्ण उपलब्धियां क्या क्या रही, पीएम स्वनिधि योजना योजना कब प्रारंभ की गई, इसके लाभार्थी कौन होंगे, कब तक योजना चलेगी, इसका लक्ष्य क्या है, इसका उद्देश्य क्या है। उसके बाद दूसरा आज का हमारा टॉपिक होगा आईआईटी कानपुर और एयरबस के मध्य सहयोग हुआ है। तीसरा होगा इफ्को के नैनो डीएपी संयंत्र का शुभारंभ हुआ है और उन्नत और पारंपरिक बीज के उत्पादन पर राष्ट्रीय संगोष्ठी। तो आइए चारों जो हमारे आज के टॉपिक है इस कक्षा के, उसके महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखते हैं जो परीक्षा उपयोगी होंगे। कक्षा का पहला टॉपिक पीएम स्वनिधि योजना की महत्वपूर्ण उपलब्धि। पीएम स्वनिधि योजना किसी भी योजना के बारे में अगर प्रश्न पूछता है तो पहले पूछता है कि यह योजना किस मंत्रालय के द्वारा संचालित की जा रही है। दूसरा पूछेगा इस योजना का लक्ष्य उद्देश्य क्या है। तीसरी तीसरी बात पूछेगा यह योजना कब लागू की गई। यह महत्वपूर्ण चीजें हैं। तो पीएम स्वनिधि योजना की महत्वपूर्ण उपलब्धि क्या है, यह योजना किस मंत्रालय के द्वारा की गई है, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा जारी प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना ने देश भर में 50 लाख से अधिक स्ट्रीट वेंडरों को अपना समर्थन प्रदान करके एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर हासिल किया है। स्ट्रीट वेंडर मतलब जिनका फुटपाथों पर जिनकी दुकानें रहती है उनको स्ट्रीट वेंडर कहा जाता है। आगे जो यह पीएम स्वनिधि योजना है वो भारत सरकार की एक अग्रणी पहल है। क्या है? इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। इसका उद्देश्य क्या है कि जो स्ट्रीट वेंडर्स को औपचारिक आर्थिक प्रणाली में एकीकृत करना और क्रेडिट के औपचारिक चैनलों तक उनकी पहुंच को सुविधाजनक बनाना है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको औपचारिक आर्थिक प्रणाली में एकीकृत करना, जो औपचारिक हम लोगों की आर्थिक प्रणाली है उसमें एकीकृत कर देना, मतलब एक कर देना, और साथ ही साथ क्रेडिट के औपचारिक चैनलों तक उनकी पहुंच को सुविधाजनक बनाना है। उसके बाद माइक्रो क्रेडिट की सुविधा से परे पीएम स्वनिधि योजना डिजिटल भुगतान के माध्यम से स्ट्रीट वेंडर्स को सशक्त बनाती है। जो पीएम स्वनिधि योजना क्या है, जो माइक्रो क्रेडिट की सुविधा है इससे अलग है। माइक्रो क्रेडिट की सुविधा से अलग हमारी पीएम स्वनिधि योजना है जो डिजिटल भुगतान के माध्यम से स्ट्रीट वेंडर्स को सशक्त बनाती है। डिजिटल भुगतान मतलब पेटीएम से भुगतान हो गया, फोनपे से भुगतान हो गया, भीम ऐप के माध्यम से हो गया, बैंकिंग अकाउंट के जरिए हो गया, तो उसके तहत ये बनाता है। प्रश्न इससे दो तीन पूछे जाने की संभावना है। पीएम स्वनिधि योजना किससे जुड़ी हुई है? तो जो स्ट्रीट वेंडर्स है उनसे जुड़ी हुई है। किस मंत्रालय के द्वारा? तो आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा प्रारंभ की गई है। इसका उद्देश्य क्या है, यह सरकार हमारी क्या चाहती है, किस प्रकार की पहल इसके माध्यम से दिखाना चाहती है, इन इन सारी बातों को हमने अपनी इस पीएम स्वनिधि योजना की महत्वपूर्ण उपलब्धि वाले टॉपिक में जाना। टॉपिक आईआईटी कानपुर और एयरबस के मध्य सहयोग हुआ है। आईआईटी कानपुर मतलब इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर और एयरबस के मध्य क्यों सहयोग हुआ है, किस काम के लिए सहयोग हुआ है, आइए इस पे हम बात कर लेते हैं। हाल ही में आईआईटी कानपुर और एयरबस ने भारतीय एरो स्पेस क्षेत्र में प्रतिभा विकास को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा कार्यक्रमों के विकास हेतु एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। शिक्षा विकास, शिक्षा विकास मतलब ऐसी शिक्षा जो हमारे विकास का माध्यम बने। साझेदारी मुख्य रूप से उन्नत प्रौद्योगिकी में अनुसंधान तथा भारत में एरोस्पेस छात्रों के लिए तकनीकी क्षमताओं को के बढ़ने पर केंद्रित रहेगी। जो एरोस्पेस में तकनीकी क्षमता है उसको बढ़ाने पर यह सहयोग काम करेगा कि कैसे हमारी चीजें प्रौद्योगिकी में अनुसंधान, एरोस्पेस के क्षेत्र में अनुसंधान को कैसे बढ़ावा देगी। जो आईआईटी कानपुर है वो विज्ञान, इंजीनियरिंग, प्रबंधन और मानविकी में अपनी शिक्षा और अनुसंधान के लिए विश्व स्तर पर प्रशंसित है। जो हमारा आईआईटी कानपुर है विश्व विख्यात इंस्टीट्यूट है। किस किस मामलों में? विज्ञान के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, प्रबंधन के क्षेत्र में, मानविकी में। ठीक वहीं दूसरी तरफ जो एयरबस जो है वो वैमानिकी, अंतरिक्ष और संबंधित सेवाओं में अग्रणी मानी जाती है। 2020 में इसने उनचास दशमलव नौ मिलियन डॉलर मिलियन बिलियन रुपए का राजस्व अर्जित भी किया था। ये ये समझौता हुआ है एरो स्पेस में उन्नति करने के लिए, प्रौद्योगिकी में अनुसंधान तथा भारत छात्रों को तकनीकी क्षमताओं में बढ़, बढ़ाने पर केंद्रित होगी। इससे एरो स्पेस के क्षेत्र में हमारे छात्र पढ़ेंगे और नई नई क्षमताओं को और विकसित करेंगे। इफ्को के नैनो डीएपी संयंत्र का शुभारंभ हुआ है। इफ्को 24 अक्टूबर 2023 को केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह ने गुजरात के गांधीनगर जिले के कलोल में, कलोल में, अगर कलोल शब्द पूछ दिया तो ये कहाँ है? गांधीनगर। गांधीनगर कहाँ है? हमारे गुजरात में है। इफ्को के नैनो डीएपी संयंत्र का लोकार्पण किया है। इस प्लांट से रोजाना 500 एमएल वाली 2 लाख बोतलों का उत्पादन होगा। 2 लाख बोतल 500 एमएल मतलब लगभग आधा लीटर, 2 लाख मतलब 1 लाख लीटर तरल डीएपी का उत्पादन किया जाएगा। प्रत्येक बोतल 45 किलो के बैग के बराबर होगी तथा एक बोतल की कीमत 600 रुपए होगी। यह नवोन्मेषी तरल उर्वरक, उर्वरक मतलब खाद जो खेतों में छिड़काव किया जाता है, डीएपी के पारंपरिक 50 किलोग्राम बैग के स्था, का स्थान लेगी। जो यह 45 किलो वाला है हमारे 50 किलो वाला डीएपी का स्थान ले लेगा, जिसकी कीमत वर्तमान में किसानों के लिए साढ़े तेरह सौ रुपए है। 45 लीटर का तरल डीएपी आएगा, उसकी कीमत साढ़े तेरह सौ रुपए होगी। 50 किलो वाला बैग वजन कम हो जाएगा और 45 किलो वाला हो जाएगा। गुजरात के अहमदाबाद की, गुजरात के गांधीनगर जिले के कलोल में इफ्को के नैनो डीएपी संयंत्र का लोकार्पण हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने किया। और पारंपरिक बीज के उत्पादन पर राष्ट्रीय संगोष्ठी हुई है।
26 अक्टूबर 2023 को हमारे नई दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने सहकारी क्षेत्र के माध्यम से उन्नत और पारंपरिक बीज के उत्पादन पर राष्ट्रीय संगोष्ठी को संबोधित किया है। राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन भारतीय बीज सहकारी समिति लिमिटेड द्वारा किया गया है। विश्व बीज निर्यात में भारत की हिस्सेदारी जीरो दशमलव छह प्रतिशत है, अतः इस क्षेत्र में सुधार की व्यापक गुंजाइश है। विश्व में जो बीज उत्पादन की हमारी क्षमता है, बीज निर्यात केवल जीरो दशमलव छह प्रतिशत, मतलब अगर 100 किलो बीज जाता है तो उसमें जीरो दशमलव छह किलोग्राम अर्थात 600 ग्राम ही भारत का बीज निर्यात होता है। तो बहुत कम मात्रा है, इसलिए इसके विकास के लिए, इसके क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए अपार संभावनाएं दिख रही है। उसी को ध्यानगत रखते हुए हमारे केंद्रीय गृह मंत्री और गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने इसका लोका सहकारी क्षेत्र के माध्यम से उन्नत और पारंपरिक बीज के उत्पादन पर राष्ट्रीय संगोष्ठी को संबोधित किए हैं। इसमें आयोजन भारतीय बीज सहकारी समिति लिमिटेड द्वारा किया गया है। विश्व बीज निर्यात में भारत की स्थिति बहुत ही कम है, जीरो दशमलव छह प्रतिशत की हिस्सेदारी रही। आज हमने इस अपनी कक्षा में छह चार टॉपिकों के बारे में पढ़ा। सबके अपने विभिन्न विभिन्न महत्वपूर्ण आयाम थे। परीक्षा की दृष्टि से यह कक्षाएं महत्वपूर्ण होती है। यह जो हमारी कक्षाएं हो रही है CurrentAffairs की कक्षा है, आर्थिकी परिदृश्य से जुड़ा हुआ मामला है। यह छठी कक्षा थी। आपको हमारी कक्षाएं कैसी लगती है? अगर आप हमारे ELWIN CLASSES चैनल से नहीं जुड़े हैं तो कृपया जुड़ें और अपने मित्रों को भी जुड़ें। पुनः नई कक्षा के साथ उपस्थित होंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।